A very good morning to all B.Ed students, learners, teachers, motivators and well-wishers. आज की इस वीडियो में हम B.Ed सेकेंड ईयर के first paper knowledge and curriculum development, ज्ञान और पाठ्यक्रम का विकास विषय के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में अध्ययन करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारा ये YouTube channel Let's Online Education subscribe नहीं किया है तो अभी ही इस YouTube channel को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ इस वीडियो का लिंक आप शेयर में व्हाट्सएप के द्वारा अपने उन सभी कुलीग्स सहपाठियों को शेयर करें जो B.Ed सेकेंड ईयर में अध्ययनरत हैं। जितने ज़्यादा विद्यार्थियों को ये वीडियो पहुंच पाएगा, वीडियो बनाने का हमारा उद्देश्य उतना ही सफल होता चला जाएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। Knowledge and curriculum development B.Ed second year का जो पेपर है, B.Ed सेकेंड ईयर के सभी पेपर्स की एक खास बात यह है कि इनमें समय तो तीन घंटे ही है, लेकिन नंबर जो है वो चालीस ही होंगे प्रत्येक पेपर के। फर्स्ट ईयर में जहां आपको अस्सी नंबर एक पेपर के थे, सेकंड ईयर में वो नंबर अस्सी की बजाय चालीस है, लेकिन लिखना आपको उतना उसी रूप में ही है। पेपर में नौ क्वेश्चन होंगे जिनमें से पांच क्वेश्चन को करना होगा। क्वेश्चन नंबर एक कंपलसरी होगा जो कि आठ नंबर का होगा। इसमें चार शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे जो कि दो दो नंबर के होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन जो है वो प्रत्येक यूनिट में से लिया जाएगा। पाठ्यक्रम में चार यूनिट हैं तो चारों यूनिटों में से एक एक यानी कि टोटल चार क्वेश्चन इसमें आएंगे। उसके बाद आगे के जो आठ क्वेश्चन हैं वो प्रत्येक यूनिट में से दो क्वेश्चन दिए जाएंगे और इन दो क्वेश्चन में से कोई भी एक क्वेश्चन आपको सिलेक्ट करना होगा। अगर आप एक यूनिट में से ही दो क्वेश्चन कर देते हो तो उन क्वेश्चनों के आंसर को चेक नहीं किया जाएगा, बल्कि एक ही जो पहले लिखा हुआ है वो चेक किया जाएगा और दूसरे को क्रॉस कर दिया जाएगा। इन सभी बड़े प्रश्नों के उत्तर आठ आठ नंबर दिए जाएंगे। सभी प्रश्नों के अंक जो है वो समान हैं। यूनिट नंबर एक की अगर बात की जाए तो इसमें जो टॉपिक हैं वो concept, knowledge concept, type and source.
इस बिंदु को लेकर के एक जो बड़ा प्रश्न है वो निर्माण किया जाता है। इसी प्रश्न इसी प्रश्न में कभी कभार थ्योरी ऑफ नॉलेज पूछ लिया जाता है, या फिर ये जो चार method of acquiring scientific knowledge, वैज्ञानिक ज्ञान प्राप्त करने के जो एक तरह से विधियां हैं, जैसे ट्रेडिशनल परंपरागत अथॉरिटी जो किसी अथॉरिटी से प्राप्त होता है, एक्सपीरियंस अनुभव से प्राप्त होता है, रीजनिंग जो रीजनिंग से प्राप्त होता है। इनमें से कोई भी दो बिंदु उपरोक्त प्रश्न के साथ मिला करके पूछ लिए जाते हैं। तो मोटे मोटे तौर पे ये जो knowledge concept type and source है ये आप अच्छे से पढ़ लें और इसके साथ ही थ्योरी को भी आप पढ़ लें। ये जो चार बिंदु है ये इतने ज़्यादा मुश्किल नहीं है, अगर आप इनको समझ करके पढ़ोगे तो आपको आसानी से बहुत कुछ याद हो जाएगा। एक विशेष बात, बीएड में कभी भी आप रटने का प्रयास न करें बल्कि समझने का प्रयास करें। अच्छी लिखावट में अपने खुद के नोट्स बनाएं। नोट्स बनाने के साथ साथ आप ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट बनाने की कोशिश करें, क्योंकि जितने ज़्यादा पॉइंट होंगे आपका प्रश्न के उत्तर पर अंक उतने ही ज़्यादा मिलने की संभावना बन जाती है। यूनिट नंबर दो, national knowledge economy, national knowledge commission. इन दोनों ही प्रश्नों में नेशनल नॉलेज कमीशन एनकेसी ये कुछ ज़्यादा एक तरह से महत्वपूर्ण है, लेकिन नेशनल नॉलेज इकोनॉमी ये भी महत्वपूर्ण है। आप नेशनल नॉलेज कमीशन का प्रश्न याद करें, साथ ही साथ इसका एजुकेशन में क्या मैनेजमेंट है से जोड़ते हुए इसी को एलिमेंट्री, सेकेंडरी और हायर एजुकेशन में ये किस रूप में है, इस चीज़ को आधार बनाते हुए आप एक बड़ा प्रश्न इसमें तैयार कर लें। और सिलेबस कम होने की वजह से इसमें कोई इतने ज़्यादा प्रश्न अधिक नहीं बनते हैं। अगर आप एक और प्रश्न इसमें देखें तो आपके लिए ये जो पॉइंट नंबर वन है नेशनल नॉलेज इकोनॉमी, इसको भी आप बड़े प्रश्न के रूप में देख सकते हैं। तो इस तरह आपके इस यूनिट में दो ही प्रश्न जो है वो बनते हैं। यूनिट नंबर तीन, curriculum meaning importance and base of curriculum, पाठ्यक्रम क्या है इस संबंध में आपको ये एक बड़ा प्रश्न जो है वो यहाँ से तैयार करना होगा। ठीक इसी तरह आपको करिकुलम डेवलपमेंट, पाठ्यक्रम का विकास किस रूप में होगा, इस बिंदु को लेकर के जो दूसरा बड़ा प्रश्न है वो इसके करिकुलम डेवलपमेंट, इसका कॉन्सेप्ट पहला बिंदु है सिर्फ पाठ्यक्रम और दूसरा है पाठ्यक्रम का विकास, इसका क्या महत्व है, क्या आवश्यकताएं हैं। ठीक इसी तरह इसके जो प्रिंसिपल यानी कि इसके जो सिद्धांत हैं वो क्या है, किन किन सिद्धांतों को ध्यान में रखते हुए पाठ्यक्रम का निर्माण का विकास किया जाता है। ठीक इसी में एक बिंदु इसके जो फैक्टर हैं वो भी पूछ लिए जाते हैं। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि पाठ्यक्रम विकास क्या है, इसके महत्व का वर्णन करते हुए इसके सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए, या फिर इसी में ये भी पूछा जा सकता है कि पाठ्यक्रम विकास क्या है, इसके महत्व का वर्णन करते हुए इसको प्रभावित करने वाले जो कारक हैं उनमें भी जैसे दो कारण पूछे जा सकते हैं, फिलोसफिकल और सोशोलॉजिकल या फिलोसफिकल और साइकोलॉजिकल। वैसे साइकोलॉजिकल कारक जो है वो ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो आप इस तरह इसमें तीसरा प्रश्न जो है वो भी आप इसी में जोड़ करके याद कर लें। ठीक इसी तरह इसमें अगर थोड़ा सा और बढ़ें तो issue trends in curriculum development, इससे करिकुलम करिकुलम यानी कि पाठ्यक्रम निर्माण में क्या विभिन्न इश्यू और ट्रेंड्स है, इस बारे में भी कभी कभार प्रश्न जोड़ करके पूछ लिया जाता है। तो मेन प्रश्न दो ही हैं, पाठ्यक्रम के बारे में और पाठ्यक्रम के विकास के बारे में। जबकि पाठ्यक्रम के विकास के बारे में प्रभावित करने वाले कारक और जो इश्यू और ट्रेंड्स हैं उनको जोड़ करके एक बड़ा प्रश्न जो है वो और पूछा जा सकता है। बीएड की जो विभिन्न फाइलें हैं, बीएड सेकेंड ईयर में आपका फाइनल टीचिंग प्रैक्टिस होगा, जिसमें कि आपको दोनों सब्जेक्ट, आपके जो सब्जेक्ट हैं जैसे हिंदी एसएस या इंग्लिश एसएस या आर्ट, आप कॉमर्स साइंस में भी मेडिकल नॉन मेडिकल जो भी आपका सब्जेक्ट है उस संबंध सब्जेक्ट के संबंध में आपके फाइनल टीचिंग प्रैक्टिस होंगे। इसी फाइनल टीचिंग प्रैक्टिस के संबंध में हमने एक वीडियो बना करके आई बटन में रख दी है, तो आप वहां से इस चीज़ को देख सकते हैं। ये जो टीचिंग प्रैक्टिस है, फाइनल टीचिंग प्रैक्टिस में यूनिवर्सिटी के द्वारा दो एग्जामिनर की एक टीम भेजी जाएगी और वो एग्जामिनर की टीम आपके टीचिंग स्किल को ऑब्जर्व करेगी और उसके बेस पे आपको नंबर देगी। तो आपके ये दो जो दोनों टीचिंग सब्जेक्ट हैं, ये दोनों ही टीचिंग सब्जेक्ट 100-100 नंबर के हैं और इन 100 प्लस 100 200 नंबर में अगर आप हल्की सी मेहनत करते हो तो बहुत ही अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हो।
वीडियो प्ले होने के दौरान ही आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। इसके लिए आपको बस इस कॉर्नर में इस जगह पे जाना है और ये हमारा सब्सक्राइब का जो बटन है ये एक्टिवेट हो जाएगा और यहाँ क्लिक करते ही आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। बीएड के संबंध में हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषयों पर बीएड वीडियो बना रहे हैं और अगर आप इन वीडियो को नियमित रूप में देखते हो तो आपको लगभग वो सभी फायदे मिल जाएंगे जो कि एक रेगुलर स्टूडेंट को मिलने होते हैं। चौथी चौथी यूनिट जो है वो करिकुलम डेवलपमेंट के लिए जो मॉडल्स होते हैं उनके संबंध में है और इस यूनिट में सबसे पहला जो मॉडल है वो है ग्रास रूट मॉडल। ये वो मॉडल है जो एक तरह से जिस तरह ग्रास घास जो है वो ज़मीन पे उगती है, वैसे ही इसकी शुरुआत बिल्कुल ज़मीनी स्तर से होती है। ठीक इसी तरह दूसरा मॉडल है सिस्टम एनालिसिस मॉडल, जिसमें कि सिस्टम का एनालिसिस विश्लेषण करते हुए पाठ्यक्रम विकास किया जाता है। और तीसरा जो मॉडल है वो है एडमिनिस्ट्रेटिव मॉडल, जो कि एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ा हुआ होता है। तो ये तीनों ही मॉडल जो हैं वो एक तरह से महत्वपूर्ण माने जाते हैं। अगर इसके बाद जो अगला बिंदु है वो है curriculum evaluation concept and importance, step of curriculum evaluation, यानी कि पाठ्यक्रम का मूल्यांकन का अर्थ, उसका महत्व और इसके जो स्टेप हैं के संबंध में ये प्रश्न है। तो ये भी एक बड़े प्रश्न के रूप में महत्वपूर्ण बिंदु बनता है। इसके अलावा जो विभिन्न आयोग हुए हैं, इन आयोगों ने suggestion and recommendation in curriculum development as per the following commissions, ये जो तीन कमीशन के बारे में यहाँ इन्होंने चर्चा की है, जैसे कि इसमें secondary education commission, Indian education commission और तीसरा इसमें है नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन। तो इन तीन टॉपिक पे भी बड़ा प्रश्न जो है वो या तो दो को मिला करके यहाँ पूछ लिया जाता है। तो इस तरह इस पेपर में अगर आप कम से कम इतने सिलेबस को इस रूप में याद कर लेते हो तो यकीन मानिए आपकी बीएड की जो परसेंटेज है वो बहुत ही अच्छी होगी। वीडियो देखने के बाद अगर आप हमारी बाकी वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको हमारे इस YouTube चैनल के साम और पे क्लिक करना होगा। साम और पर क्लिक करने के बाद में हमारे इस YouTube चैनल की जो विभिन्न वीडियो हैं जो कि बीएड से रिलेटेड हैं, अब तक करीबन दस प्लस वीडियो तैयार हो चुकी हैं। उन वीडियो को आप ध्यानपूर्वक देखिए और एक रेगुलर सहपाठ प्यूपल टीचर के रूप में आपको जो फ़ायदे मिलने चाहिए या कुछ एक चीज़ें अगर आपसे छूट जाती हैं तो उन सभी चीज़ों का आपको यहाँ इन वीडियो के माध्यम से फ़ायदा मिल पाएगा। साथ ही साथ अगर आप शिक्षा मनोविज्ञान के ऑब्जेक्टिव प्रश्न देखना चाहते हो तो ये आरपीएससी द्वारा जो प्रश्न पत्र करवाए गए थे उनके वीडियो भी हैं, कंप्यूटर के ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी हैं। ठीक इसी तरह हरियाणा जीके से संबंधित है और सामान्य ज्ञान से संबंधित भी प्रश्न से संबंधित वीडियो आपको हमारे इस चैनल पर मिल जाएंगे। तो आशा है कि आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल को शेयर करके दूसरे बच्चों तक भी इसे पहुंचने में सहयोग देंगे। धन्यवाद।